नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। आप देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम Bhavishyavani. मेरे साथ हैं Pandit Chandrashekhar SHARMA जी। बहुत स्वागत है पंडित जी News World India में। तो हर सप्ताह हम आपको राशिफल बताते हैं, इस सप्ताह भी हम आपको राशिफल बताएंगे कि अगले आने वाला सप्ताह आपके लिए कितना खुशमिजाज होगा और कितना अच्छा होगा और क्या-क्या उपाय करने आपके लिए ज़रूरी हैं।
ओम नमः शिवाय। आत्मा त्वं गिरजामते सहचरा प्राणा शरीरं ग्रहं पूजा ते विषयोपभोग रचना निद्रा समाधि स्थितिर् संचारः पदयो प्रदक्षिण विधि स्तोत्राणि सर्वा गिरो यद्यत् कर्म करोमि तत्तदखिलं शंभोस्तवाराधनम्। ओम नमः शिवाय।
चलिए अब आगे बढ़ते हुए रुख करेंगे अपनी बारह राशियों का, जिनमें सबसे पहले राशि है मेष राशि। पंडित जी, मेष राशि के जातकों के लिए आने वाला सप्ताह कैसा रहने वाला है?
मेष राशि। मेष राशि के जातकों को आपकी मेहनत और अलग दृष्टिकोण की वजह से कार्यस्थल पर आपका रुतबा बढ़ेगा। शैक्षणिक मोर्चे पर लगातार प्रयास की वजह से कुछ खास व्यक्तियों का मार्गदर्शन आपको मिल सकता है। आपके लिए शुभ अंक है सत्रह, शुभ रंग है हरा।
इसके अलावा पंडित जी कोई खास उपाय मेष राशि के जातकों के लिए?
इनके लिए उपाय है ये गाय के लिए हरा चारा लगातार एक सप्ताह तक नित्य प्रति खिलाएं।
अगली राशि वृषभ राशि है। वृषभ राशि के जातकों के लिए ये सप्ताह कैसे रहेगा पंडित जी हमें बताएंगे।
वृषभ राशि के जातकों को घर का नौजवान उम्मीद से कम साबित हो सकता है, लेकिन डांटने के बदले उसकी मदद करें। शाम को प्रेमी के साथ बाहर जाने की योजना की वजह से कुछ दिक्कतें आ सकती हैं, लेकिन आप इससे बचने के लिए कोई रोमांचक हल निकाल सकते हैं। आपके लिए शुभ रंग है, शुभ अंक है सात, शुभ रंग है पीच।
इनके लिए क्या खास उपाय हो सकता है पंडित जी?
इनके लिए उपाय है चने की दाल सवाया सवा किलो पीले कपड़े में बांधकर किसी विष्णु मंदिर में या राम मंदिर में रख दें।
मिथुन राशि का जिक्र करेंगे। मिथुन राशि के जातकों के लिए सप्ताह कैसा रहेगा?
मिथुन राशि के जातकों को तरक्की पाने के लिए आप बहुत बड़ी जिम्मेदारी निभाएंगे। स्टॉक का काम करने वालों के लिए विशेष आमदनी का दिन साबित हो सकता है। शारीरिक तौर पर पुरानी अवस्था में आने के लिए आप एक बार फिर जी तोड़ मेहनत करेंगे। आपके लिए शुभ अंक है पांच, शुभ रंग है गहरा हरा। इनके लिए उपाय है बुधवार के दिन किन्नर के लिए दान करें।
अगली राशि कर्क राशि है। कर्क राशि के लिए आने वाला सप्ताह कैसा रहेगा ये पंडित जी हमें बताएंगे।
जी, कर्क राशि के जातकों का नकारात्मक और गुस्से वाला विचार आपको मानसिक रूप से परेशान कर सकता है। आप सकारात्मक बने रहने की कोशिश करें। रोमांटिक मोर्चे पर आप किसी के साथ मन की बात साझा भी कर सकते हैं। आपके लिए शुभ अंक है चार, शुभ रंग है नीला।
पंडित जी और इनके लिए कोई खास मंत्र?
जी, इनके लिए खास मंत्र है ओम प्राम प्रीम प्रोम सह शनैश्चराय नमः। इस मंत्र का यथाशक्ति जाप करें।
अगली राशि सिंह राशि है। पंडित जी बताइए सिंह राशि के जातकों के लिए कैसा रहने वाला है सप्ताह?
सिंह राशि के जातकों को पदोन्नति का मौका मिलने की भरपूर संभावना है। व्यवसाय करने वालों के लिए भी समय अच्छा साबित हो सकता है। शैक्षणिक मोर्चे पर अच्छी तैयारी के साथ ही किस्मत भी आपके साथ रहेगी। आपके लिए शुभ अंक है सत्रह, शुभ रंग है बैंगनी।
और पंडित जी इन राशि के जातकों के लिए इनकी किस्मत इनका साथ दे उसके लिए क्या खास उपाय कर सकते हैं?
जी, इनके लिए बैंगनी रंग के रुमाल पर इत्र लगाकर अपनी जेब में रखना चाहिए।
अगली राशि कन्या राशि है। कन्या राशि के जो जातक हैं उनके लिए कैसा रहेगा सप्ताह?
जी, कन्या राशि के जातकों को व्यापार करने वालों के लिए समय अनुकूल रहेगा और कोई बड़ा आकर्षक सौदा भी हो सकता है। शैक्षणिक स्तर पर आपकी तैयारी कई सारे रोजगार के रास्ते भी खोल सकती है। आपके लिए शुभ अंक है अठारह, शुभ रंग है पीला।
पंडित जी और क्या खास उपाय हो सकता है इनके लिए?
जी, इनके लिए खास उपाय है लाल रंग के बछड़े को मंगलवार के दिन गुड़ खिलाएं।
अगली राशि तुला राशि है। तुला राशि के जातक ये सप्ताह कैसे बिताएंगे ये पंडित जी हमें बताएंगे।
जी, तुला राशि के जातकों को घर में नौजवानों की वजह से थोड़ी मानसिक परेशानी हो सकती है। कोई आपका नक चढ़ा ग्राहक, वरिष्ठ सहकर्मी आपका दिन खराब कर सकता है। शैक्षणिक स्तर पर काम या परियोजना समय पर पूरा नहीं करने की वजह से आप मुश्किल में भी पड़ सकते हैं। आपके लिए शुभ अंक है अठारह, शुभ रंग है चॉकलेट।
और इनके लिए क्या खास उपाय है पंडित जी?
जी, इनके लिए खास उपाय है चंद्रमा के लिए शाम के समय पानी में दूध मिलाकर छत पर खड़े होकर अर्घ दें।
अगली राशि वृश्चिक राशि है। वृश्चिक राशि के जो जातक हैं उनके लिए सप्ताह कैसा रहेगा?
जी, वृश्चिक राशि के जातकों को यह सप्ताह आप अब इस मोड़ पर हो जहां से वापस होना आसान नहीं होगा। व्यक्तिगत और पेशेवर दोनों ही मोर्चों पर सितारे आपके पक्ष में हैं। कोई खुशखबरी भी मिल सकती है। स्वास्थ्य को प्राथमिकता देना आपके लिए फायदेमंद साबित होगा। आपके लिए शुभ अंक है 22, शुभ रंग है बैंगनी।
और क्या खास उपाय है इनके लिए पंडित जी?
इनके लिए खास उपाय है हनुमान जी का चोला चढ़ाने में घी की जगह चमेली के तेल का प्रयोग करें।
अगली राशि धनु राशि है। धनु राशि के जातकों के लिए सप्ताह कैसा रहेगा पंडित जी बताएंगे।
धनु राशि के जातकों को जीवन साथी के साथ बहस करना आपकी मनोदशा को खराब कर सकता है। सामाजिक स्तर पर आपकी साख खराब होने की आशंका है। थोड़ा सावधान रहें। जो काम आपको सौंपा गया है उसे आप आसानी से निभा पाएंगे। आपके लिए शुभ अंक है 9, शुभ रंग है गहरा लाल।
और खास उपाय क्या है पंडित जी इनके लिए?
इनके लिए खास उपाय है ये राम मंदिर में जाकर चौमुखा दीपक जलाएं।
अगली राशि मकर राशि है। मकर राशि के जातकों के लिए आने वाला सप्ताह कैसा रहेगा पंडित जी बताइए।
मकर राशि के जातकों को तंदुरुस्ती को लेकर सजगता बढ़ेगी और आप अपनी पुरानी काया वापस पाने के लिए जिम या व्यायाम का रुख भी कर सकते हैं। शैक्षणिक मोर्चे पर कड़ा मुकाबला शुरू होने वाला है। आपके लिए शुभ अंक है 4, शुभ रंग है हरा।
पंडित जी और इनके लिए क्या खास उपाय हो सकता है?
जी, इनके लिए खास उपाय है ये कुत्ते के लिए रोटी पर तेल लगा करके खिलाएं।
और अगली राशि कुंभ राशि है। कुंभ राशि के जातकों के लिए सप्ताह कैसा रहेगा पंडित जी हमें बताएंगे।
कुंभ राशि के जातकों को पेशेवर तौर पर कोई भी जिम्मेदारी लेने से पहले अच्छी तरह सोच लें, क्योंकि संभव है आप जैसा सोच रहे हैं स्थिति वैसी ना हो। परिवार के किसी सदस्य पर नजर बनाए रखने की आवश्यकता है। आपके लिए शुभ अंक है 9, शुभ रंग है नारंगी।
बिल्कुल। और हमारी आखिरी राशि मीन राशि है। मीन राशि के जातकों के लिए सप्ताह कैसा रहेगा पंडित जी बताएंगे।
मीन राशि के जातकों को कार्य स्थल पर आपका काम वरिष्ठ की नजर में आ रहा है, जिसका फायदा आपको मिल सकता है। कुछ छात्रों को स्कॉलरशिप भी मिल सकती है। किसी अनजाने स्रोत से पैसे की आमदनी हो सकती है। आपके लिए शुभ अंक है 18, शुभ रंग है पीला। इनके लिए खास उपाय है भगवान विष्णु सहस्त्रनाम स्तोत्र का पाठ करें।
जी पंडित जी, ये तो हो गई राशि की बातें। आने वाला सप्ताह कैसा रहेगा उसके उपाय भी आपने सभी राशियों के बता दिए हैं। लेकिन इस वक्त पंडित जी देश जो है गंभीर बीमारी से जूझ रहा है। कोरोना नाम की बीमारी है और हम देख रहे हैं कुछ तस्वीरें ऐसी भी आई कि लोग हवन पूजन भी कर रहे हैं ताकि इस कोरोना बीमारी का खात्मा हो सके। अपने आप को कोरोना से बचाए रखने के लिए क्या कोई खास मंत्र, कोई खास उपाय है पंडित जी?
कोरोना महामारी के बीच में सबसे पहले हर व्यक्ति को गर्म पानी का प्रयोग करना चाहिए। गर्म पानी में तुलसी अर्क डाल करके प्रयोग करें। खाने में थोड़ा सौंठ, काली मिर्च, पीपल, अजवाइन इनका प्रयोग करें। बहुत ज़्यादा नहीं, बहुत ज़्यादा होने से दूसरे अंगों पर इसका प्रतिकूल प्रभाव भी पड़ सकता है। दूसरा, मंत्र की बात कर रहे हैं तो मंत्र भगवान भोलेनाथ भावहि मैट सकहि त्रिपुरारी, मैटत अंक कुअंक भाल के। भगवान भोलेनाथ सब कुछ करने में सक्षम है, तो उनका महामृत्युंजय मंत्र का यथाशक्ति सभी लोगों को जप करना चाहिए और श्री राम रक्षा स्तोत्र का नित्य प्रति पाठ करना चाहिए। और जो लोग ये भी नहीं कर सकते हो तो हनुमान चालीसा और बजरंग बाण का पाठ तो नित्य करें। मैं महामृत्युंजय मंत्र एक बार बीज सहित आपको बता देता हूँ, उसको आप ध्यानपूर्वक सुनें। ओम होम जूम शह, ओम भूर्भुवः स्वः, ओम त्र्यंबकं यजामहे सुगंधिं पुष्टिवर्धनं मा उर्वारुकमिव बन्धनान् मृत्योर्मुक्षीयमामृतात्। ओम स्वः भुवः भू ओम सः जू होम ओम। ये महामृत्युंजय पूर्ण मंत्र है, इसका यथाशक्ति जाप करें। दूसरा, भगवान राम रक्षा स्तोत्र पाठ करने से, हनुमान चालीसा, बजरंग बाण का पाठ करने से देखा गया है काफी लोगों को सुधार हुआ है। और जो लोग ये भी नहीं कर सकते हों तो बिस्तर पर लेटे हुए भी पेशेंट भी सुंदरकांड का पाठ भी कर सकते हैं।
पर पंडित जी, एक आखिर में बस एक बात यह है कि क्या उम्मीद है, क्या इस साल हमें इस महामारी से छुटकारा मिल जाएगा भारत को?
बिल्कुल बिल्कुल, छुटकारा तो जरूर मिलेगा, लेकिन अभी थोड़ा समय लग जाएगा। लेकिन बहुत ज़्यादा महामारी से त्रस्तता जो है अब कुछ कम होती चली जाएगी।
चलिए पंडित जी, बहुत शुक्रिया आपका, और अच्छा लगा आपने इस महामारी को लेकर भी हमारे दर्शकों को तमाम जो मंत्र बताए हैं उनसे इनका लाभ होगा, और उम्मीद करते हैं कि जितना आप लगातार इस एपिसोड को प्यार देते हैं आगे भी देते रहेंगे। फिलहाल के लिए इतना ही, अगली बार फिर लौटेंगे भविष्यवाणी के अगले एपिसोड।
ओम नमः शिवाय। रोगान शेषान अपहंसि तुष्टा रुष्टा तु कामान सकलान भीष्टान त्वामाश्रितानां न विपन्नराणां त्वामाश्रितां आश्रयतां प्रयान्ति। सर्वाबाधा प्रशमनं त्रैलोक्यस्याखिलेश्वरी एवमेव त्वया कार्यस्मद्वैर्विनाशनम्।